सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम स्वर और व्यंजन की जानकारी देता हुआ पाठ दो Varna Vichar पढ़ेंगे। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक स्वर, नंबर दो व्यंजन। स्वर स्वर वे वर्ण होते हैं जो अपने आप में स्वतंत्र होते हैं, यानी जिन वर्णों को बोलने के लिए दूसरे वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती है, उसे स्वर कहा जाता है। हिंदी भाषा में कुल मिलाकर ग्यारह स्वर है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, ऋ, ए, ऐ, ओ, औ। कुल मिलाकर हुए ग्यारह स्वर। अब आगे देखते हैं अनुस्वार। अनुस्वार का मतलब होता है शब्द के ऊपर लगाए जाने वाली बिंदी के प्रयोग से हवा जो है उसके उच्चारण के समय नाक से निकलती है, उसे अनुस्वार कहा जाता है। देखते हैं अनुस्वार ध्वनियों के उच्चारण में हवा केवल नाक से निकलती है। इनके लिए शब्द के ऊपर एक बिंदी लगाई जाती है, जैसे बंदर, पंकज, रंग, मंजन आदि। उसके बाद देखते हैं अनुनासिक। इन ध्वनियों के उच्चारण के समय हवा नाक और मुंह दोनों से निकलती है। इनके लिए शब्द के ऊपर चंद्रबिंदी लगाई जाती है, जैसे कुआं, चांद, गांव आदि। अनुनासिक शब्द के अंदर हवा जो है वो मुंह और नाक दोनों से निकलती है, जबकि अनुस्वार के अंदर केवल हवा नाक से निकलती है। इतना दोनों में अंतर है। आगे देखते हैं मात्राएं। स्वर दो प्रकार से लिखे जाते हैं। नंबर एक अपने मूल रूप में, नंबर दो अन्य वर्णों के साथ मात्रा के रूप में। आपने जब भी मात्रा का प्रयोग किया होगा तब या तो वो अपने मूल रूप में होगी, या यदि आपने उसे शब्दों में लिखा होगा तो उनकी मात्राओं का प्रयोग किया होगा।
बच्चों, यहाँ पर मैंने एक शब्द लिखा है बादल। बादल शब्द में बा के साथ किसकी मात्रा है? तो उसका उत्तर है आ की। इसके आधार पर हम मात्रा की परिभाषा इस प्रकार बना सकते हैं। व्यंजनों के साथ प्रयोग करते समय स्वरों का प्रयोग उसी रूप में नहीं होता, बल्कि उनके चिन्हों का प्रयोग होता है। ये चिन्ह मात्रा कहलाते हैं। आइए बच्चों, अब कुछ उदाहरण के द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पर स्वर है अ। अ की कोई मात्रा नहीं है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे नल, कल, चल। आ की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे चाल, दाल, बात। ई की मात्रा है, उसके आधार पर शब्द बनेंगे लीक, दिन, तिल। ई की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे चील, घड़ी, छड़ी। उ की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे गुण, शुभ, मुख। उ की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे भोला, खून, दूध। रू की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे मृग, गृ, वृक्ष। ए की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे मैल, खेत, सेब। ऐ की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे मैल, गाइस, जैन। ओ की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे गोल, मोर, तोप। औ की मात्रा है, इसके आधार पर शब्द बनेंगे कौन, दौड़, फौज। बच्चों, यहाँ पर जितने भी स्वर प्रयुक्त हुए हैं, सभी स्वर में उसकी मात्राओं का प्रयोग हुआ है, नहीं कि स्वर का। इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जब भी मात्राओं का प्रयोग किया जाता है तब स्वर लिखा जाता नहीं है, बल्कि उसके चिन्ह का प्रयोग होता है। अच्छा बच्चों, आज के लिए इतना ही। आगे का अगले वीडियो में प्रस्तुत किया जाएगा। धन्यवाद। सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज हम स्वर और व्यंजन की जानकारी देता हुआ पाठ दो Varna Vichar पढ़ेंगे।